हलो फिरिंज आप देख रहे हैं फिल्मे बीट और मैं हूँ आपके साथ रेनु माथुर बॉलिवुट के दिगज आक्टर धर्मेंदर हाल ही में हॉस्पिटल से डिस्चार्ज हो कर अपने घर वापस आ गए हैं लेकिन जैसे ही फैंस को पता चला था कि धर्मेंदर की हालत गंबीर है और उन्हें हॉस्पिटल में एडमिट कर आए गया है उसके बाद हर कोई धर्मेंदर के लिए अपने दोनों हाँ जोड कर इश्वर से प्रातना कर रहा था अभी धर्मेंदर की गंब से लोग बाहर भी नहीं आपाए थे कि बॉलिवुट के दिगज आक्टर मितुन चकरवर्ती को लेकर बड़ी खबर साबने आई है वो ये है कि मितुन चकरवर्ती को हॉस्पिटल में एडमिट कर आए गया है सोशल मीडिया पर मितुन चकरवर्ती की बेट पर लेटे हुए फोटो सोशल मीडिया पर तेजी से वाइरल हो रही है फोटो वाइरल होने के बाद एक्टर की हिल्थ को लेकर फैंस काफी परिशान हो गए है इसके साथ ही उनकी सेहत को लेकर भी काफी दुआएं की जा रही है जैसे ही मितुन चकरवर्ती की फोटो सोशल मीडिया पर वाइरल हुई तरह तरह की अवाहे भी उन्ने लगी है कोई कहने लगा कि मितुन चकरवर्ती की हालत बहुत ज़्यादा गंबीर है तो कोई कहने लगा कि मितुन चकरवर्ती इस दुनिया में नहीं रहे इन सब अफराओं के बीच उनके बीचे का बयान सामने आ गया है जिनों ने मितुन चकरवर्ती के बारे में सब को बिलकुल क्लियर कर दिया है कि मितुन चकरवर्ती बिलकुल ठीक है और हॉस्पिटल से ड पारल फोटो का सर्च हम आपको बताने जा रहे हैं दरशल जिस फोटो के बारे में हम आपको बात कर रहे हैं वो हॉस्पिटल का भी फोटो है बिलकुल मितुन चक्रवर्ती ही ए उनप formula में लेकिन यह फोटो उस वक्त का है जब मितुन चक्रवर्ती cot की वज़ा से कराए गया था वाइरल फोटो हॉस्पिटल की ही है जिसमें वो बेहोशी की हालत में बैट पर लेटे हुए नजर आ रहे हैं लेकिन अब आक्टर की सेहत में बिल्कुल सुधार है और उन्हें बैंगलूरू के हॉस्पिटल से डिस्चार्ज भी कर दिया गया है अब मिथुन चकरवर्ती बिल्कुल फिट एंड फाइन है तो आपको घबराने की जरूरत नहीं है क्योंकि मिथुन चकरवर्ती अपने घर पर वापस आ गया है बिल्कुल फिट है इसके साथ ही मिथुन के बेटे ने जब हेल्थ अपडेट के बारे में बताया है सबको तो उसके बाद लाकु फैंस ने राहत की सांस ली है और सबी लोग अक्टर के जल्द ठीक होने की द्वाएं भी कर रहे हैं